नमस्कार आप देख रहें नेशन लाइव, मैं हूँ आपके साथ अंजली सिंग UPK बल्या में से BJP विधायक सुरेंदर सिंग ने पूर्वांचल एक्सप्रेस वे को बल्या से ना जोडने पर अपना दुख साहिर किया सुरेंदर सिंग का कहना है कि उन्हें दर्द है कि पूर्वांचल एक्सप्रेस वे से बल्या अचूता रहा साथ ही पूरवर्ती सरकारें सहित BJP के मुख्यमंत्रियों पर बल्या जनपर से बेइमानिक करने का आरूप लगाया और विकास के लिए अपनी ही सरकार के खिलाफ सत्याग्रे करने की बात कही हलो कि मुझे दर्द है और अब तब कि जितने भी सरकारें बने हैं इनकलोडि हमारी भाजपा की सरकार भी और भाजपा के हमारे जो भी मुख्यमंत्री बने हैं तो हमारे बल्या के साथ बेइमानी किये हैं और मैं मैं निशे तुमसे कह रहा हूं कि आफशता पड़ेगी तो अपनी सरकार में भी बल्या के विकास के लिए मैं सत्याग्रा करूंगा मैं गोरकपुर में एमस बन गया और देवरिया में फिर मेडिकल कालेज बन जाए और बल्या में कुछ न बने जबकि बिहार का सबसे उत्रप्रदेश का सबसे अंतिम जिला है तो यह बल्या कि स्याथ बैमानी है यदि आधनी जोगी जी ने वेसा किया है तो मैं तो यह जनलेवा है मतलब इस पर चलना मौत को दावत देना है आए दिन इस पर दुर घटना हो रही है अब बहुत सारे लोग किसी ने अपने बच्चा को दिया किसी ने अपना गर्जिवन को दिया यह जिला इस जिले से हमारे प्रधान मंतरी चंसे खरजी है इस लिंक रोडो की तो बात छोड़ दी एनेज की दुर्जासा साब आप लोग खुद बलिया से जब एरियाक तरफ आते हैं तो साइद भी आपके मन में यह पीडा उठती होगी कि बलिया की इनेज इस पर दियात्रा हम जै प्रभा से तु माजी से संबल जिले के चंदोसी में सारजनिक स्तलों पर लगे वाटर फ्रिज को भगवा रंग से पेंट के जाने का मामला तूल पकड़ता नजर आ रहा है पताया जा रहा है कि मसंबल जिले में चंदोसी नगर पालिका परिशत की बीजेपी की चेयर में इंदूरानी के निदेश पर सहर में सारजनिक स्तलों पर लगे 125 वाटर फ्रिज पर भगवा रंग कराया जा रहा है जिस पर जिले के एस्पी नेता इसका कड़ा विरोत कर रहे है वहीं एस्पी नेताओं का कहना है कि पालिका अध्यक्ष जिन वाटर फ्रिज को भगवा रंग से पेंट करा रही है वो सभी फ्रिज सपाद्वारा लगवाए गए है वो सभी नेताओं करने वाले लेक पालो पर शाषन प्रशाषन की कारवाई का कोई असर नहीं पड़ा है लेकपालो का डियम कार्याले के बगल में धर्णा जारी है जब प्रशनकारी लेकपालो ने सरकार के विरोध नारे बाजी की और प्रदेश की योगी सरकार के खिलाफ खुल कर मोर्चा खोला वही लेकपालों का कहना है कि वो अपनी मांगों को लेकर डटे रहेंगे वही लेकपालों ने बस्ता वापिस ना करने की भी बात कई है वही एडियम ने कहा कि जो भी लेकपाल प्रदर्शन कर रहे हैं उनको नोटे जारी कर सक्त कारवाई की जाएगी वही लेकपालों के खिलाफ कारवाई करते हुए अब तक 14 लेकपालों को निलंबत भी कर दिया गया है हमारी वेतन विशंगती हो गई है एक शी समवर्ण में दो वर्ण बना दिये गए उनको दूर किया जाए हमारे कुछ साथियों का पेंसन विशंगत हो गई है उनको पेंसन का लाब मिलना जाए निमानुशागूं को 2001 में नियुक्ती हुई थी परंत कट्पे कारवनों से उनक राजस परस्त से एक साथना देश भी आया हुआ है कि लेकपाल की श्टाइक पर इसमा लगा दिया गया है तो इनको निर्देशित किया गए कि आप अपने श्टाइक को खतम करके वापस आजाए तो लेकपाल के जिलाद ध्यक्ष हैं महमंतरी हैं तसिलुम के जिलाद ध्य कि अगर आप काम नहीं करें तो अपना बस्ता जमा कर दीजित बस्ता भी यह लोग नहीं कर रहेते हैं जिसके कारण को आरूपत जारी करते हुए जिसमें जिला ध्यक्ष और जिला महमंतरी हैं ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सम्वाद आता उन्नाव से आसूतोश मिश् जाश्टोश क्या है पूरा मामला थिया आपको बता दें उन नौ में दो दो दिनों से लेकपाल धने पर बैठे हुए हैं और लेकपाल पे शासन तो शासन की कारवाही का कोई असर नहीं पड़ आ है लेकपाल बराबर डियम कारले के बगर में धर्मना जारी करे हुए हैं कि और एडियम के निर्देत के बाद भी लेकपालों पे कोई भी किसीा कि उन पुंहाश्चने के लिए उनको कोई भी प्रकार कि वह नहीं है समिस्ट्य नहीं है वह बराबर अपने ही एक उस पैस्थ अडब हैं और ते हुए है और वह उनका कही नहीं कि land लेकवा पार्ड कि अब तक अपनी हर्ताल वापस लेंगे जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी और हमारे जो हमारे जो क्या करते हैं पूरी नहीं हो पाएंगी और कब तक इनका प्रदशन यूही जारी रहेगा हंज़ी जी आपको बता दें कि ये लेकपार लोग पिछले तीन दिनों से धर्मे पे हैं और इनका बराबर यही कहना है कि जब तक इनकी कारी मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक ये यूही धर्मे पर बैठे रहेंगे चाहें सरकार और साथन की तरफ को भी कारवाई कर दी दातन की सरकार की बातों को ये बिल्कुल नजर अंदाज करते हुए नजर आ रहे हैं आपर बढ़ते हैं अगली ख़बर की ओर यूपी में लेकपाल संग के बैनर तले जहांसी के लेकपालों की आठ सूत्रिय मांगों को लेकर हरताल जारी है लेकपालों ने 26 जून से कार भहिषकार किया हुए वहिंद तीन जूलाइ से लेकपालों ने सारा कामकाज बंद कर दिया है जिसे राजर संगी बहताल का कहना है क्ना लगतार बढ़ाया जा रहा है लेकिन सहूलीते नहीं दी जा रही है उनकी मांगे है कि उनका वेतन 28 रुपे किया जाए और इसे व्से आपकी वार्ड दो हजार में दम नहीं। जिस मैं माननी है आज के जो मंत्री थी है वस्तम अब गोरकपुर के सांसा थे उन्होंने खुद आसबसन दिया था के लेकपाल की जो मांगे हैं वो पूरी तरह जायज हैं और जिस जिनके दोआरा ये मांगे जायज ठहराई गहीं थी आज उनी के दोआरा ये मांगे नाजायज बताई जा रही है जबकि लेकपाल का स्केल जो है एक चपरासी की तरह का स्केल बना कर दिया गया है उससे काम तो अथकारी की तरह लिए जाते हैं लेकिन उसको स्केल च पर है और लेट पाल की पोस्टिंग बीस तो दो जार के गिरट पकी जा रही है और अगली दस साल के प्रमोशन के बाद सपरासी का इसे हमें साधन की विजरुवत है विना साधनों के संसाधनों के परिवर्दन नहीं हो सकता आप यह आदिश देते हैं कि एक दिन में आय जात पर फोर नेंज और अब खबर फिरोजाबाद के थाना एका के गाउन नगला तेजपुर की है जहां एक गरीब में अधिकारियों और लेकपालों पर दबंगई का आरूप लगाया है गरीब का कहना है कि अधिकारियों और लेकपालों ने मिलकर उसके घर पर जेसी भी चला जिस पज्जिला अधिकारी निया शर्मा ने दोश्यों के खिलाफ कारवाही की बात कई है। मुस्तावाद सरकल प्याइन साब और जेई लोग हैंगे साब और गाउंबालेंगे। में किसी उच्छ दिकारी का आदेश ना होने की दर्शा में इतना बड़ा निर्न है जो उन लोगों ने लिए। यूपी की खाकी पर आरोपो का सिलसला लगातार जारी है। सरकार चाहे किसी के भी हो, वादे चाहे किसी के भी रही हो। लेकिन यूपी पुलिस के दामन पर दाग हमेशा लगते आए हैं। तरसल यूपी में योगी सरकार बनते ही सबसे पहले यूपी की कानून विवस्ता को सुधारने के लिए फर्मान जारी किया गया था। लेकिन यूपी में नहीं कोई कानून सुधरा और नहीं कोई विवस्ता। आज की इस खास रिपोर्ट में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से एक बूड़े बाप के आंसू अपनी गुमशुदा बेटी का दर्द बया कर रहे हैं जहासी में नावाबाद थानचेट के बालाजी टावर पर मानव विकास्वादी कल्यांट संस्थान नाम की कमपनी को प्रशासनी सीज़ कर दिया है संस्थान करीट चार महीने से युवकों से रोजगार के नाम पर 40-50 हजार रुपे की ठगी करती थी जिसके शिकायत मिलने पर जिलादिकारी और पुलिस ने संस्थान पर चापे मारी कर उसे सीज़ कर दिया वही स्पी सिटी देवेश कुमार पांडे के बताये की संस्थान को सीज़ कर पांच लोगों को हिरासत में लेकर जांच शुरू कर दिया है जाज पूरी होने के बाद आगे की कारवाई जारी की जाएगी. जाज पूरी होने के बाद आगे के बाद आगे की की जाज पूरा मामला. अजी में यूत अपन बेगापने शॉक्तीन ही ला यहां को करते हैं ने सौ करते हैं, चटते हैं शुख परहता है। पहले पैसे जमा करते थे, उसके बाद या रजिशान करते थे, उसके बाद तो यह इकी दिन की पूर की उनको ट्रेक्ट लेते थे, ट्रेक्तर आप के पर अपके आखाउन्दि आपके अगाउन में आजगी, आपके पर बढ़ावार फूरा जो जानसाजी का पूरा नरता है, इसके पास असा कौन से अल्ला दीन का चिराग आ गया जिस ते के जो 20,000 की एवज में 20,000 जमाज करने पर 20,000 जो है जो है तैली कर रहा है यह को जादू जब जिला पिर्साचन ने इस पर छाप अमारी कारवाई की तो यहाँ पूरी संसान में हरकम बच गया हमें आपको बचादू संसान में 5 लोगों हरासत में लिया तकल और उनसे पूस्ता जारी करी जब पूस्ता की जब चायब पाया गया है तो देखाथा है कि कागजादों की बलपक पूट रहते जो काज़त सी उनको तैयार करके जो बेरोजगार यहाँ कि है नभीवक उनको ठ दरगना था उसके खिलाब सम्मद्धी दारों में मुकद्वा दच कर लिया जी जी तो बहुत बहुत शुक्रिया इंतवाम जानकरी के लिए बढ़ते हैं अंगली खबर की ओर पिये मोदी के सुच भारत अभ्यान पर परती तक किस तरह से लगाये जा रहा है यह असम के दोष्णा का लाब नहीं ले पा रहे हैं अभी बुश्किल है इसे जंगल उंगल जाके वह सब करना पड़ता है लेटिंग वागे रहा है अभी अभी उपस्ति दूप असां का लोखिंपुर जीरा का एकिकिति इंजिर्या यानिक पाबिक हैट का जो एकिस्किति इंजिर्या साब है अभी आपकों का ऑफिसमे में आभी नहा हूँ मैं साब से बाचिति इंजिर्या था और शान रहा है कि लोखिंपुर टिस्ति में जीतला पाब लिगे थिकति तोलों से जो ठिका आड़िया था या जो एंजिर्या ये ना उनों खुद बनाए गावल के एकिसी इंजिर्या नेक्सार अगरा के केंदे कारगार में आजीवन कारवास की सजा काट रहे एक कैदी ने फांसी लगा कर आत्महत्या कर ली विली जानकारी के मताबिक कैदी का शव संदिक्द हालत में बातरूम के फ्लश से लटका हुआ मिला वही घटना की जानकारी मिलते ही जेल अधिकारी भी मौके पर पहुँच गए जिसके बाद एडियम सिटी ने शव को पोस्माटम के लिए भेज कर घटना के मेजिस्ट्रेटी जाच के आदेश दे दिया है बता दे कि घटना मंगलवार रात की है जहां मेरट के थाना इंचैली के साधारंपूर का रहने वाल अमृतक कैदी हत्या के मामले में आजीवन कारवास की सजा काट रहा था फिरोजबाद के थाना सेश्टा गंज में बाइक पर अपने भाई के साथ मौसी के घर जा रही युवती के साथ तीन मंचलों ने छेर चाड़ की जहां मंचलों का विरोध करने पर युवती के भाई को मंचलों ने बुरी तरह पीटना शुरू कर दिया जिसमें युवती के भाई का पैर फ्रेक्चर हो गया वहीं युवती के शोर मचाने पर आसपास के लोग एकटा हुए तो बदमाश मौके से फरार हो गए वहीं पीड़तों का आरोप है कि घटना की जानकारी पुलिस को दी गई जिसके बाद पुलिस की गाड़ी घटना स्थल पर पहुँच गई लेकिन उनकी मदद करने की बजाए एक पुलिस कर्मी उनका जाते सूचक शब्द का प्रेयोक कर गाली गलौस देते हुए चला गया मौसिया बाद एक लती लड़के थे मौटर साइकल से बाइक से जय अम मोसी की घर जा रहे थे पैसे लेकिए है कि वोलोगों ने चल मोटर साइकल में लाद दी है लाद देके हम गेर गाए दोनों लोग लोग लूख के मैर गई गर गईगई तो इसने पई वहीया कि कर रहा है तो ने तोले तिल्ला परी तोले चौकी वाले आ गए उनने बचा लिया है उनके फूर पर्चे पर उनका खहना है कि पहले भी उनसे जड़ा हो चुका था तो आज उन्होंने मोका देखते हैं इनके हमला किया हुआ है और इस पर वी उनकी मेडिकल रिपोर्ट आ रह कि तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें नेशन लाइव नमस्कार